पत्नि और पत्नी के घरवाले आपको कर रहे हैं परेशान आप को कह रहे हैं कि हमें इतना पैसा दे दो या आपके लिए या आप से गाली कर रहे हैं या बेवजे आप से पैसा वसूनना चाहते हैं या फिर कह रहे हैं कि आप पे हम जूटा केस डाल देंगे नहीं तो हमें इतना पैसा दे दो तो ऐसे में आप क्या करेंगे तो आपके लिए यानि की परिशान पतियों के लिए लाए हैं हम ऐसे धाराय दस धाराय जिनका के पूरा फाइदा उठा सकते हैं आप और जो पतनी और पतनी के घरवालों को पहुचा सकती है जेल जानते हैं कौन से थी वो धाराय लेकिन उससे पहले आपको मेरा एक काम करना है कि वीडियो को एक तो पूरा देखना है, शेयर करना है और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है क्यूंकि परिशान पत्यों के लिए यह बहुत ही जरूरी धाराय है जो पतने और पतनी के घरवालों को ही बिज़वा सकती है जेल सबसे पहली तो IPC की 323 अगर पतनी या पतनी के घरवाले आपके उपर हल्की फुल्की मार्पिट कर देते हैं यानि कि आपको थपड वगेरा मार देते हैं और आपके पास इसका evidence है या witness है तो आप ये धारा उसके उपर लगा सकते हैं IPC 324 अगर कोई वेक्ति किसी के उपर धारगार हतियार से हमला करता है और ऐसे में वो वेक्ति जक्वी हो जाता है तो आप उसके उपर जिसने की हमला किया है उसके उपर IPC 324 लगा सकते हैं और उसको जेल भीजवा सकते हैं, आपके पास विटनेस है तो. IPC 380 यानि की 380, अगर कोई वेक्ति आपके घर में आता है, आपके बिना मंजूरी के, बिना इजाज़त के, बिना जानकारी के, आपका समान लेकर चला जाता है. और बाद में आपको पता चलता है कि समान तो चला गया है, अब आप करेंगे तो क्या करेंगे? देखिए, माल लेजे, आपके पत्नी आपने उसके घरवालों को बुलाती है, आप घर में नहीं है, और उसके घरवाले आपका समान लेकर चले जाते हैं, आपकी बिना इजाज़त के, बिना जानकारी के, तो आप उसके उपर IPC 380 लगवा सकते हैं, अगर आपके पास पैसा देदीजे, नहीं तो हम आपके उपर जूटा केस टाल देंगे, आपको परेशार करेंगे, हमें कम से कम 60 लाग चाहिए, 70 लाग चाहिए, 20 लाग चाहिए, 40 लाग चाहिए, जबरन मसूली कर रहे हैं आप से, और आपने कुछ गलत काम किया ही नहीं है, अगर आपके पास कोई वीडियो ओडियो रिकॉर्डिंग है, विटनेस एविडैस है, तो ये केस भी आप उनके उपर डाल सकते हैं, आप, आप, पीसी 389, माल लीजे, कोई आप से कहता है, कि इतना पैसा दे देजे, और हम आपके उपर नहीं तो केस कर दे, और अगर आपने इतना पैस पैसा नहीं दिया, तो हम आपको जूते केस में फसवा देगे, अगर कोई वेक्ति आपको जूते केस में फसवाने की धंकी देता है, ये एक आम बात हो वही आजकल, कि इतना पैसा दे दीचे, नहीं तो हम क्या करेंगे, आपके उपर जूते केस डालने के आपके उपर धं सेदारों में आपको बुरा भला बोल रहे हैं कि वो तो बड़ा गंदा आदमी है, मुझे मारा है, मुझे गालिया देता है, मुझसे पैसे लेगा, ऐसी इस तरह कि अगर बदनामी करते फिर रहे, लेकिन आपने कुछ किया ही नहीं है, तो आप उनके उपर 499 और 500 के तहट गालिया गुझे, तो म руки sprin लेगा, तो भी आप उसके उपर याज है, आप उसके उपर लगा सकते हैं, जरूरी बात यह है, कि इन सभी बातों का आपके पास evidence या witness जरूर होना चाहिए तो पती ना घबराएं अगर आप सही है तो कानून आपके लिए है पती हो या पत्नी कानून समान है जो भी अपरादी होगा वो जिल जरूर जाएगा अगर आपके पास evidence और witness है तो पेश कीजिए और इन धाराओं के अंतरगत आप पत्नी और पत्नी के घर्वालों को भीज़वा सकते हैं कैसे लिए आपको जागतारी कॉमेंट में जरूर बटाएगा वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा